Hi foodies, welcome to my YouTube channel foodie's incline. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ Chole Puri की रेसिपी। jain chole हम बनाएंगे आज बिना प्याज, लहसुन और अदरक के, और इसके बिना भी आप मतलब टेस्टी Chole Puri बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो छोले बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने रात भर छोले भिगोने रखे थे अच्छे से धो के, और अब हम इसका पानी जो है निकाल लेंगे। तो छोले का पानी मैंने निकाल दिया है और अब हम बनाएंगे चाय पत्ती का पानी। अगर आपने मेरी छोले भटूरे वाली वीडियो देखी है तो आपको पता होगा ये मैं क्यों बना रही हूँ। और ये इसलिए बनाते हैं ताकि जो छोले का कलर है, जो बाज़ार में जैसे डार्क कलर आता है ना, उससे ये पानी डालने से छोले का कलर वैसा आएगा। तो इसको दो से तीन मिनट हम इस पानी को उबलने देंगे। और यहाँ मैंने ले लिया है एक कुकर, इसमें हम डाल देंगे हमारे छोले। और छोले के साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, और इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ नमक वन फोर टी स्पून और वन फोर टी स्पून ही बेकिंग सोडा। और उसके बाद में चाय पत्ती का हमारा पानी उबल चुका है, अच्छे से मैंने दो से तीन मिनट उबाल लिया और अब बंद कर देंगे गैस को। और इस पानी को अब हम छान कर छोले में डाल देंगे कुकर में। और इसी के साथ में हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। डेढ़ कप पानी मैं इसमें और डाल रही हूँ। और पानी डालकर इसको हम कुकर को बंद करके लगभग चार से पाँच सीटी इसकी हम लगाएंगे। तो चार से पाँच सीटी हम लगा लेंगे और तब तक हम बना लेते हैं हमारा छोले का मसाला। तो छोले का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने एक पैन में एक टीस्पून एक चम्मच जीरा डाला है, हाफ़ टी स्पून के करीब अजवाइन डाली है और दो मैंने यहाँ पे ली है साबुत लाल मिर्ची। और इसको अब हमें लगभग तीन से चार मिनट हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो तीन से चार मिनट मैंने इनको भूना है और अब मैंने गैस का फ्लेम जो है बंद कर दिया है और अब इसको हम ठंडा होने देंगे। तो जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम लगा लेते हैं पूरी के लिए आटा। तो पूरी लगाने के लिए यहाँ मैंने गेहूं का आटा ले लिया है, उसमें मैंने डाला नमक और एक टीस्पून के करीब ऑयल और इसको हम आटा लगा लेंगे। नॉर्मल जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं वैसे ही लगाना है, थोड़ा सा सख्त हो, बाकी वैसे ही लगाना है जैसे हम नॉर्मली लगाते हैं। तो आटा मैंने लगा लिया है और बस अब इस आटे को हम ढक कर रख देंगे सेट होने के लिए। और यहाँ देखिए जो साबुत मसाला हमने भुना था उसे ठंडा करके मैंने एक मिक्सी जार में डाल दिया। उसमें मैं डाल रही हूँ अब वन फोर टी स्पून के करीब आमचूर पाउडर, वन फोर टी स्पून ये मैं इसमें डाल रही हूँ काला नमक, वन फोर टी स्पून गरम मसाला और वन फोर से भी थोड़ा सा कम डाला है मैंने इसमें सौंठ का पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर बोलते हैं, और हाफ टी स्पून मैंने डाला इसमें नमक। और अब इन मसालों को हम पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने मसालों को पीस लिया, लेकिन एक मसाला मैं डालना भूल गई तो वो मैं अभी डाल रही हूँ। ये मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर। जब हमने साबुत मसाले भुने थे तब मैंने साबुत धनिया नहीं डाला था। अगर आप उस समय साबुत धनिया डालें तो अभी आपको ये मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपने उस समय नहीं डाला है तो जब मसाले पीसे तब उसमें डाल दे। तो अच्छे से मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और हमारा चना मसाला, छोले मसाला जिसे कहते हैं, वो तैयार हो चुका है। इसे आप एयर टाइट डिब्बे में भरकर स्टोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए कुकर हमारा अच्छे से अब खुल चुका है। पाँच सीटी मैंने ली थी, उसके बाद में मैंने दस मिनट तक तो इसको सिम फ्लेम पर रखा था और फिर इसको बंद करके अच्छे से ये देखिए अब हम चेक कर लेते हैं छोले को कि अच्छे से पके हैं या नहीं। तो अच्छे से पक चुके हैं छोले। और अब यहाँ मैंने ली है एक कढ़ाई, उसमें मैंने डाल रही हूँ लगभग डेढ़ टेबल स्पून के करीब ऑयल और ऑयल को हम गर्म होने देंगे। उसके बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ हींग, लगभग वन फोर टी स्पून के करीब। और उसके बाद में वन टीस्पून जीरा और यहाँ मैंने टमाटर और मिर्ची का पेस्ट बनाया, वो डाल दिया इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ मैंने डाला सबसे पहले थोड़ा सा नमक। नमक हमने छोले को जब उबाला था तब भी डाला था तो उस ध्यान से डाले। उसके बाद मैंने डाली इसमें वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर और वन टीस्पून धनिया पाउडर। उसके बाद में मैंने एक चम्मच भर के डाला इसमें छोले मसाला जो हमने अभी बनाया और इन सबको हम कर देंगे अच्छे से मिक्स और मसाले को हम अच्छे से पकने देंगे। लगभग तीन से चार मिनट इसको हम अच्छे से पकने देंगे और तीन से चार मिनट के बाद में देखिए मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारे छोले और उसके बाद में छोले को डालकर हमें इसको लगभग आठ से दस मिनट हम इसको पकाएँगे। तो उसके बाद में आप इसको ढककर भी पका सकते हैं या फिर इस तरह से खुले रखे भी पका सकते हैं। छोले में देखिए अच्छे से उबाल आ चुका है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ ये कुछ मैंने छोले निकाले थे और उसको मैंने इस तरह से मैश कर लिया। इसको डाल के हम इसमें मिक्स कर देंगे इस और थोड़े छोले हम कुछ मैश कर देंगे। मैसी मैसी से छोले इसमें अच्छे लगते हैं, इससे ग्रेवी में भी थोड़ा गाढ़ापन आता है। तो इसको डाल के मिक्स कर देंगे और इसको हम अच्छे से पकाएँगे। लगभग आठ से दस मिनट के बाद में मैंने इसको अच्छे से पका लिया छोले को और अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया और इसको हम मिक्स कर देंगे और बस अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और अब मैं बना रही हूँ छोले के लिए छोले में डालने के लिए तड़का। उसके लिए यहाँ मैंने तड़का पैन में डाला एक चम्मच घी घी को गर्म होने देंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक हरी मिर्च और हरी मिर्च के बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून के करीब भुना जीरे का पाउडर और इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे से और गैस की फ्लेम को अब हम कर देंगे बंद और इसको हम मिक्स कर देंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर वन फोर टी स्पून के करीब। और बस अब इस तड़के को हम डाल देंगे हमारे छोलों पे। इससे इसमें एक बढ़िया सा फ्लेवर आएगा, ये हमारे छोले को और भी टेस्टी बनाएगा। तो इस तड़के को अब हम डाल देते हैं हमारे छोले पर और बस हमारे छोले जो है वो एकदम बढ़िया से बन चुके हैं। सर्व करने के लिए भी एकदम रेडी हैं। और बस इसी तरह से मैंने पूड़ियाँ भी फ्राई कर ली है, पूड़ियाँ भी बना के फ्राई कर ली है। और बस हमारे Chole Puri दोनों ही रेडी हैं। तो बस इनको अब हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए Chole Puri दोनों हमारे रेडी है और इनमें हमने किसी प्रकार का प्याज, लहसुन, अदरक नहीं डाला है, लेकिन फिर भी आपको इतने टेस्टी लगेंगे। और जो छोले मसाला हमने तैयार बन आ, किया है उसे आप ज़रूर से डालें। बहुत ही टेस्टी Chole Puri बन के तैयार हुए हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।